दोस्तों ये चीजे कैमरा में रिकार्ड हो गई वरना कोई भी इस फर यकिन नहीं करता एक आदमी रिल्वे स्टेशन पर सो रहा था लेकिन उसी समय पर उसका एक दोस्त उसे मिलने के लिए आ जाता है ये आदमी अपना काम देखिये कितना बखुबी के साथ में करता है और ये काम इतना अच्छा करता है कि गुसे में ये सारी चीजों को नीचे फेक देता है ये चोर इतने बेवकूफ होते हैं कि ये लड़की के हाथ में टीशू पेपर को मोबाइल समझ कर उससे चुरा लेते हैं दोस्तो शायद तक इस औरत की नजरे काफी कमजोर हो चुकी है क्योंकि इसे अपनी कार से पेटरोल बाहर निकलते हुए दिखाई ही नहीं देता है टंकी फुल हो जाने के बावजूद भी ये उसमें पेटरोल भरती रहती है और सारा पेटरोल नीचे ढूल जाता है ये चाय की दुकान वाले लोग काफी लखी है क्योंकि एक ट्रक से अचाना की एक पहिया बाहर निकल जाता है और ये पहिया घूमते हुए सिधा इनकी दुकान से आकर टकरा जाता है लेकिन ये लोग इस हाथसे में बार बार बच जाते हैं कैमरे में जब ये चोर रंगे हाथों पकड़ा गया तब देखिए इसने क्या किया जैसे ही इस चोर ने कैमरे को देखा उसने पर्स वापिस से लड़के को थमा दिया जैसे कि उसका पर्स गलती से नीचे गिर गया था यह वीडियो कुछ समय पहले मुंबई का है जहां पर एक कुए के उपर सड़क बना दी गई थी लेकिन जब बारिश के बाद में सड़क तूट गई तब उसके बाद कार भी इस कुए के अंदर गिर गई दोस्तों यह चोर एक घर में चोरी करके बाहर निकल रहे थे लेकिन तब ही उनके घर का दरवाजा इन चोरों से नहीं खुलता है लेकिन इन मूर्ख चोरों को यह नहीं पता होता है कि उसे खोलने के लिए बस एक बटन दबाना था और यह चोर करीब तीन घंटे तक इस दरवाजे को तोड़ने की कोशिश करते हैं लेकिन आखिर में एक चोर बटन दबा कर उसे खोल देता है और दरवाजा खुलते ही यह घर से भाग जाते हैं यह आदमी कार को चोरी करने के लिए आता है और गाड़ी की कांश को पूरी तरीके से तोड़ देता है लेकिन गाड़ी में बैठते ही उसे याद आता है कि वो हैंडल का लॉक खुलने के लिए कोई औजार तो लेकर ही नहीं आया इसलिए वो गाड़ी को छोड़कर वहां से निकल जाता है इस लड़की ने तो काफे हाई लेवल की चोरी कर दी क्योंकि ये लड़की अपने पैरों के बीश में पूरी क्रेट को ही छुपा लेती है और फिर वो चुपचा वहां से निकल जाती है इस वीडियो को देखकर आप समझ सकते हो कि सडक पर अंदादुन गाडिया नहीं चलानी चाहिए हमें हमेशा दोनों तरफ देखकर ही सडक पार करनी चाहिए इस लड़की की चालाकी ने इसके सामान को चोरी होने से बचा लिया जैसे ही चोर सामन चुराने के लिए आते हैं ये लड़की अपने पर्स को एक घर के अंदर फेक देती है और फिर मजबूरन चोर को वहां से भागना पड़ता है तो दोस्तो ये थी कैमरे में रिकॉर्ड हुई कुछ अदबुद घटना है अन्बिलिवेबल मुमेंट्स कॉट अन कैमरा ऐसे ही और इंटरस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल रैपिड इन्फो को सब्सक्राइब कर लिजिए यू झाल में रिकॉर्ड है